Good morning everyone, welcome to exam orbit classes. आज है 11 जून और आज के सेशन में 11 जून के Current affairs के साथ साथ पूरे वीक का Current affairs भी रिवीजन करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो पहला सवाल है कि भारत संयुक्त अरब अमीरात और किस देश ने समुद्री साझेदारी अभ्यास का पहला संस्करण शुरू किया है? तो आप याद रखेंगे फ्रांस। इस एक्सरसाइज में भारत, संयुक्त अरब अमीरात और फ्रांस भाग ले रहे हैं और इसका आयोजन किया जा रहा है ओमान की खाड़ी में। कहाँ पर यह अभ्यास हो रहा है? तो आपको याद रखना है ओमान की खाड़ी में इसका आयोजन किया जा रहा है। अब डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण युद्ध अभ्यास के बारे में। संयुक्त सैन्य अभ्यास अफ्रीका भारत क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास का जो दूसरा संस्करण है ये कहाँ पर हुआ था? तो इसका आयोजन पुणे में किया गया था। भारतीय और फ्रांसीसी सेना के बीच पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रेंचैक्स 23 कहाँ आयोजित किया गया? तो ये तिरुवनंतपुरम केरल में हुआ था। द्विपक्षीय वायु अभ्यास जिसका नाम है वीर गार्जियन 2023 कहाँ पर हुआ? तो ये जापान में हुआ है। भारत और किस देश की सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास साइक्लोन फर्स्ट हुआ है? तो ये मिस्र की सेना के साथ आयोजित किया गया। भारत अमेरिका अभ्यास तर्कस कहाँ पर हुआ? तो इसका आयोजन किया गया था चेन्नई में। अब डिस्कस कर लेते हैं फ्रांस के बारे में। तो मैप में आप सभी फ्रांस की लोकेशन देख सकते हैं। ये है फ्रांस। फ्रांस किस महाद्वीप में आता है? तो ये यूरोप महाद्वीप में आता है। फ्रांस की जो कैपिटल है वो है पेरिस। और पेरिस किस नदी के किनारे है? तो आपको याद रखना है पेरिस आता है सीन नदी के किनारे। फ्रांस की मुद्रा यूरो है। फ्रांस के जो वर्तमान में पीएम है इनका नाम है एलिजाबेथ बॉन। यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं वो है इमैनुअल मैक्रो। इसी के साथ आप याद रखेंगे कि 26 जुलाई 2024 को पेरिस ओलंपिक का जो उद्घाटन समारोह है ये सीन नदी के किनारे होगा। और यूनो यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है ये भी कहाँ पर आता है? तो ये पेरिस फ्रांस में आता है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। साथ ही में इस क्लास की पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर ईजिली बाद में मिल जाएगी। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट क्लासेस से लोगो आपको दिखाई देगा। जिसने भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि पीडीएफ के अलावा डेली आपको जीके जीएस के क्वेश्चंस भी यहाँ पर कराए जाते हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम के लिए। अगला सवाल डिस्कस करेंगे कि भगवान वेंकटेश्वर का जो मंदिर है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स इस मंदिर का उद्घाटन हाल ही में जम्मू कश्मीर में किया गया है। डिस्कस कर लेते हैं इस मंदिर के बारे में। तो देखिए आंध्र प्रदेश में पहाड़ी शहर यानी कि तिरुमाला में प्रसिद्ध तिरुपति बालाजी मंदिर के समान पैटर्न पर बनाया गया है इस मंदिर को। कहाँ पर? तो जम्मू कश्मीर में। यह मंदिर दक्षिणी राज्य के बाहर तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम द्वारा निर्मित छठा मंदिर है। इसके अलावा अन्य मंदिर कहाँ पर हैं? तो हैदराबाद, चेन्नई, भुवनेश्वर, कन्याकुमारी और दिल्ली में है। और ये उत्तर भारत का पहला है, ये आप याद रखेंगे। और इसे फ्रेंड्स जो जम्मू कश्मीर है वहाँ पर आध्यात्मिक पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। इसी के साथ आर्थिक विकास और रोजगार के अवसरों को भी बढ़ावा मिलेगा। कहाँ पर? तो जम्मू कश्मीर में। डिस्कस कर लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण मंदिरों के बारे में जो अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। जैसे सबरीमाला जो मंदिर है ये केरल में है। रामेश्वरम, महाबलीपुरम, मीनाक्षी मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर ये सभी आते हैं तमिलनाडु में। विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर है? तो आंसर होगा कर्नाटक में। तिरुपति मंदिर और श्रीशैलम मंदिर ये दोनों ही मंदिर हैं आंध्र प्रदेश में। दक्षिण भारत के मंदिरों के मुख्य द्वार को क्या कहते हैं? तो गोपुरम कहा जाता है। काशी विश्वनाथ मंदिर कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश वाराणसी में है। दिलवाड़ा मंदिर याद रखेंगे माउंट आबू राजस्थान में है। स्वर्ण मंदिर कहाँ पर है? तो ये आता है अमृतसर में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण मंदिर हैं जिनके बारे में आपको याद रखना है। अगला सवाल है कि अभ्यास एकता के छठे संस्करण की मेजबानी किसने की है? तो फ्रेंड जो अभ्यास एकता है ये भारत और मालदीव के बीच हुआ है। किसके बीच हुआ है? तो याद रखेंगे भारत और मालदीव के बीच हुआ है। और इसका आयोजन भी कहाँ पर किया गया है? तो मालदीव में ही किया गया है। डिस्कस कर लेते हैं मालदीव के बारे में। तो यहाँ मैप में आप सभी लोकेशन देख सकते हैं। देखिए ये है इंडिया, यहाँ पर आपको देखने को मिले लक्षद्वीप और लक्षद्वीप के जस्ट नीचे है मालदीव। मालदीव की राजधानी है माले। यहाँ के वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलई। राजभाषा याद रखेंगे धिवेई राजभाषा है यहाँ की। आधिकारिक धर्म इस्लाम है। यहाँ की मुद्रा को रुपया कहते हैं। और यहाँ पर जो अर्थव्यवस्था का आधार है वो मत्स्य पालन और पर्यटन है। इसके अलावा आप याद रखेंगे कि जो आठ डिग्री चैनल है ये मालदीव और मिनिकॉय के बीच में स्थित है। नौ डिग्री चैनल जो है ये लक्षद्वीप और मिनिकॉय के मध्य है। दस डिग्री चैनल अगर आपसे पूछा जाए कि किसे अलग करता है तो ये अंडमान द्वीप को कार निकोबार द्वीप से अलग करता है। एकुवेरिन जो सैन्य अभ्यास है ये भी मालदीव और भारत के बीच आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी इंडिया रैंकिंग 2023 के अनुसार किस संस्थान ने समग्र श्रेणी में अपना पहला स्थान बरकरार रखा है? तो ये आईआईटी मद्रास ने रखा है। याद रखेंगे किसने? IIT Madras. Next question, Sagar Samriddhi online tracing monitoring जो सिस्टम है ये किसने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये लॉन्च किया गया है सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा। डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय की वेस्ट टू बेल्ट पहल में तेजी लाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम में केंद्रीय मंत्री यानी कि सर्बानंद सोनोवाल ने Sagar Samriddhi online dredging monitoring system launch किया है। फ्रेंड्स, इसका फ़ायदा क्या होगा? तो इससे समुद्रों और पतन को साफ सुथरा बनाने में मदद मिलेगी। तो ये किससे संबंधित है? समुद्रों को साफ करने से संबंधित है, याद रखेंगे आप सभी। अब रिवीजन कर लेते हैं पूरे वीक का, तो आप सभी आंसर करते चलेंगे कमेंट्स बॉक्स में। पहला सवाल है कि उत्तर भारत का सबसे बड़ा जो पावर हब है ये कहाँ पर बनेगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी किश्तवाड़, यानी कि जम्मू कश्मीर में यह बनाया जाएगा। अगला सवाल, आर्कटिक चैलेंज सैन्य अभ्यास 2023 किसने किया है? तो फ्रेंड्स, इसका आयोजन किया गया था रसिया की सीमा के करीब नाटो के द्वारा। नाटो समूह ने इसका अभ्यास किया था। अगला सवाल, बिश्केक रैंकिंग सीरीज 2023 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो फ्रेंड्स, इनका नाम है मनीषा और इन्होंने भारत को पहला गोल्ड दिलाया है। अगला सवाल, आदिवासी किसानों द्वारा संरक्षित बीजों के संरक्षण के लिए एक समिति को अधिसूचित करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो आंसर होगा उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतारोहण का कोर्स पूरा करने वाली भारत की पहली महिला एनसीसी कैडेट कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, इनका नाम है शालिनी सिंह और इनका संबंध है लखनऊ उत्तर प्रदेश से। अगला सवाल, किस राज्य की आरकू वैली कॉफ़ी और काली मिर्च को जैविक प्रमाणीकरण मिला है? तो देखिए, ज्योग्राफी का क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, ज्योग्राफी प्लस करंट की आरकू वैली जो है ये कहाँ पर है? तो आप याद रखेंगे ये आती है आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के नौसेना बल के 55 कैडेट ने पहली बार भारतीय नौसेना के साथ प्रशिक्षण किया है? तो उसका सही आंसर होगा option B Saudi Arab. Next question, दुनिया की दुनिया की प्रमुख खुफिया एजेंसियों के वरिष्ठ अधिकारियों की जो बैठक है ये कहाँ पर आयोजित की गई? तो फ्रेंड्स ये बैठक हुई है सिंगापुर में। अगला सवाल है कि विश्व की सबसे बड़ी आईयूसीएन विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 की मेज़बानी कौन करेगा? तो फ्रेंड्स ये सवाल काफ़ी महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे इसकी मेज़बानी की जाएगी संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा और यह चार साल में एक बार होता है। इससे पहले फ्रांस में आयोजित किया गया था। अगला सवाल, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव कहाँ विकसित किया जाएगा? तो भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल गांव बनेगा भिवंडी तालुका में और ये कहाँ पर आता है? तो Thane, Maharashtra. Next question, project Kuber किसने लॉन्च किया है? तो याद रखेंगे इसे एसबीआई के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला सवाल, विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम क्या है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इस बार की थीम है प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान।
अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो आप सभी याद रखेंगे, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है डेनिस फ्रांसिस को। देखिए, बहुत से बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे थे और कमेंट्स बॉक्स में भी लिख रहे थे कि जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है इसके अध्यक्ष एंटोनियो गुटेरेस नहीं है। तो जी सही बात है। देखिए, जो एंटोनियो गुटेरेस है ना, ये संयुक्त राष्ट्र महासच-, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के अगर महासचिव पूछे तो आंसर होगा एंटोनियो गुटेरेस। अगर आपसे पूछा जाता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है तो आंसर होगा डेनिस फ्रांसिस। तो दोनों क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। अगला सवाल है कि किसके नेतृत्व में मणिपुर में हिंसा की हालिया श्रृंखला की जांच के लिए एक जांच आयोग की स्थापना की गई है? तो उनका नाम है अजय लामा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के एन से यंग ने थाईलैंड ओपन का जो फाइनल है वो जीत लिया है? तो ये दक्षिण कोरिया से संबंधित है। अगला सवाल, कौन सा एशियाई देश केंद्रीकृत प्रयोगशाला नेटवर्क में शामिल हो गया है? तो फ्रेंड्स, भारत इस नेटवर्क में शामिल हो गया है। अगला सवाल रिवीजन करेंगे कि चक्रवाती तूफान बिपरजॉय जो नाम है ये किस देश ने रखा है? तो ये नाम दिया गया है बांग्लादेश के द्वारा। और ये चक्रवाती तूफान कहाँ पर बना है? अरब सागर में। सूरीनाम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, ये सर्वोच्च सम्मान मिला है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को। बेघर बुजुर्गों को आश्रय देने के लिए एल्डर लाइन सेवा किसने शुरू की है? तो इसकी शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने चेन्नई से किस देश के लिए भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत एमवी एम्प्रेस को हरी झंडी दिखाई है? तो ये श्रीलंका के लिए दिखाई गई है। अगला सवाल, अंतर्दृष्टि नाम से एक वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड किसने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स इसकी लॉन्चिंग आरबीआई के द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वच्छ जल से सुरक्षा अभियान रिपोर्ट जारी की है? तो ये रिपोर्ट जारी की गई है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। फुकोट करनाली जल विद्युत परियोजना के विकास के लिए किस देश ने भारत के साथ आज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये नेपाल के द्वारा किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे कि कितने नए देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में चुने गए हैं? तो कुल पाँच देशों को चुना गया है, जिनमें शामिल है अल्जीरिया, गुहाना, कोरिया गणराज्य, सियारा लियोन और स्लोवेनिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना शुरू की जाएगी? तो इस योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की जाएगी। हिंदू समूह के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है निर्मला लक्ष्मण। अगला सवाल, आर्द्रभूमि मैंग्रोव संरक्षण के लिए अमृत धरोहर और मिष्टी योजनाओं की शुरुआत किसने की है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है। राष्ट्रीय प्रत्यायन बोर्ड से मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला एम्स कौन सा बना है? तो नागपुर एम्स बन गया है। बिजली क्षेत्र में mission on advance and high impact research Mahir की शुरुआत किसने की है? तो भारत के द्वारा इस मिशन की शुरुआत की गई है। डच विज्ञान में सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स यह पुरस्कार मिला है भारतीय मूल की जोईता गुप्ता को। अगला सवाल है कि ट्विटर के नए सीईओ के रूप में कामकाज किसने संभाल लिया है? तो इनका नाम है लिंडा याकारिनो, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य सरकारों को प्रत्येक वर्ष विधायिका के समक्ष अपना बजट पेश करने की आवश्यकता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आर्टिकल 202। अगला सवाल, नाटो देशों की एयरफोर्स का अब तक का सबसे बड़ा जो युद्ध अभ्यास है जिसका नाम है एयर डिफेंडर 23, ये कहाँ पर होगा? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, महत्वपूर्ण सवाल है, इसका आयोजन जर्मनी में किया जाएगा और ये 12 जून से शुरू होगा। नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना किसने शुरू की है? तो इस योजना की शुरुआत उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। मुथुमिस सेल्फी माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली किस राज्य की पहली महिला बनी है? तो फ्रेंड्स इनका संबंध है तमिलनाडु से। अगला सवाल है कि कौन सा देश कच्चे इस्पात में विश्व के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक के रूप में उभरा है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे भारत दूसरे स्थान पर है और पहले स्थान पर है चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है जनार्दन प्रसाद, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिम्स्टेक एक्सपो और कॉन्क्लेव की जो मेज़बानी है ये कौन करेगा? तो फ्रेंड्स इसकी मेज़बानी की जाएगी किसके द्वारा? कोलकाता के द्वारा। महत्वपूर्ण सवाल है, याद रखेंगे आप सभी। अगला सवाल है कि किस राज्य सरकार द्वारा महिलाओं और ट्रांसजेंडर को मुफ्त सरकारी बस यात्रा प्रदान करने के लिए शक्ति योजना को लागू करने का आदेश जारी किया गया है? तो फ्रेंड्स ये जारी किया गया है कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा।
और ये जो योजना है ये 11 जून से शुरू होगी। अगला सवाल, किस राज्य सरकार द्वारा एकीकृत जल संसाधन कार्य योजना 2023-25 का उद्घाटन किया गया है? तो फ्रेंड्स, इसका उद्घाटन किया गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि जल संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बैंक ने I am at Adyar Adyar is अभियान शुरू किया है? तो फ्रेंड्स, इस आ, किस बैंक के द्वारा किया गया है? फेडरल बैंक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, युवा पाठकों के लिए अजय टू योगी आदित्यनाथ नामक एक नया ग्राफिक उपन्यास किसने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स, इस उपन्यास के लेखक हैं शांतनु गुप्ता और इन्हीं के द्वारा इस उपन्यास को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में गीतांजलि अय्यर का निधन हो गया, यह कौन थी? तो आप याद रखेंगे ये काफ़ी प्रसिद्ध एंकर थी दूरदर्शन की। तो आज के इस सेशन में 11 जून के Current affairs के साथ साथ पूरे वीक का Current affairs बिल्कुल कम से कम समय में रिवीजन कर लिया। ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।